नमस्कार। सुबह की शुरुआत ऐसी होनी चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, सुबह की शुरुआत सही नहीं करते और उनका दिन भर ऐसे ही चला जाता है और उदासी में, निराशा में और चिड़चिड़ेपन में दिन भर चला जाता है। तो एक अच्छे इंसान की, एक अच्छे एंटरप्रेन्योर की, एक अच्छे गुड बिहेवियर इंसान की अच्छी सुबह कैसे होती है? वो सुबह ऐसा क्या करता है जो दिन भर एनर्जेटिक रहता है, दिन भर उत्साह में रहता है, दिन भर जोश में रहता है और उसका हर कार्य सही जाता है। अगर कुछ कार्य डिस्टर्ब भी होता है तो वो नकारात्मक नेगेटिव थॉट दिमाग में नहीं आते, पॉजिटिव थॉट दिमाग में। तो एक परफेक्ट सुबह, परफेक्ट मॉर्निंग कैसी होनी चाहिए? क्या करें सुबह जो हमारा पूरा दिन भर एक उत्साह में, जोश में, उमंग में जाए? तो परफेक्ट सुबह क्या होनी चाहिए ये देखिए। सबसे पहले तो अलार्म बंद करके दोबारा मत सोइए। यह सबसे बड़े अधिकतर लोगों की आदत होती है। सभी जने, पता है आपको, सभी जने उठने तो जल्दी चाहते हैं, ये कहते हैं यार हम भी यार जल्दी उठना चाहते हैं, पर उठ नहीं पाते। लेकिन वो करते क्या है, अलार्म भरेंगे सुबह छह बजे का या पांच बजे का, बंद करेंगे वापिस हो जाएंगे। बहुत से जने क्या करते हैं, दस दस मिनट के अलार्म भरते हैं, स्नूज करते हैं, वापस भरते हैं, वापस बंद करते हैं, वापस बजता है, वापस बंद करते हैं, और वही सात बजे आठ बजे उठते हैं। फिर उठ के बाद सोच, अरे यार कल उठेंगे। फिर दिन भर दोस्तों के बीच में बातें करते हैं, यार मैं भी सुबह उठने की कोशिश करता हूँ लेकिन यार ठंड बहुत होती है और उठ नहीं पाते हैं यार, और नींद आ जाती है। तो सबसे पहले तो अलार्म आप सेट करें तो दोबारा बंद करके उसको न सोएं, अलार्म बजा उठे। दूसरा, कोशिश ऐसे करें कि सूर्योदय से पहले उठे। आप जानते हो कि सूर्योदय से पहले उठने का क्या लाभ होता है। आप सूर्योदय से पहले उठोगे ना तो आपका एक जोश, उत्साह और उमंग आपके अंदर बना रहेगा। जब भी आप बिस्तर से उठो ना तो ऐसा करना, झटके से ना उठे। अगर आप बिस्तर से झटके से उठोगे तो आपके कमर में चटका आ सकता है, आपकी कमर पेन हो सकती है। जैसे आपकी नींद खुले, थोड़ा आराम से बिस्तर में रिलैक्स करें, थोड़ा हाथ पैरों को हिलाएं, फिर आराम से धीरे से उठें, बैठे, थोड़ी देर बिस्तर पर बैठे, उसके बाद आप जमीन पर पैर रखें। एकदम झटके से नहीं कि बिस्तर उठाए और अपने ऊपर चादर चादर को उठाए खड़े हो गए, वाह ये ऐसे बस आज मैं जल्दी उठ गया, ऐसे नो, नेवर। ऐसे उठने से आपके कमर में पेन हो सकता है। उठने के बाद में तुरंत प्रभु को याद करें। ध्यान रखना, बहुत से जने कहते हैं सर प्रभु को याद करें करते हैं क्या है, प्रभु को याद करना बहुत जरूरी है। इससे क्या होता है, अंदर से आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है, अपने आप में एक अंदर से एनर्जी आती है, जोश आता है, उत्साह आता है। प्रभु से याद करें, हे प्रभु आज का दिन मेरा सबसे बेस्ट गुजारना, मुझे शक्ति देना कि मैं मेहनत करूं, मुझे शक्ति देना कि मैं किसी का दिल ना दुखाऊं। प्रभु से ये कहना, सुबह उठते ही प्रभु को याद करें।
उसके बाद क्या करेंगे, अधिकतर लोगों की क्या आदत होती है, सुबह उठते ही क्या करते हैं, उठते ही बिस्तर में बैठे बैठे उठेंगे, दो मिनट आंखें खोलेंगे बिस्तर में, फोन निकालना, WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, message check करेंगे, रील्स देखेंगे। ये सबसे बड़ी गंदी आदत है आजकल के युवाओं की। और आजकल तो युवाओं को छोड़िए, अधिकतर बड़े बड़े लोग भी सुबह उठते ही फोन चेक करते हैं, फेसबुक, व्हाट्सअप, रील्स चलाने लग जाते हैं। आधा घंटा बिस्तर में बैठे बैठे ऐसे ही निकल जाता है, किसी किसी का तो एक घंटा निकल जाता है। सात बजे उठते तो एक घंटे तक व्हाट्सअप रील्स ये देखते रहते। तो अपनी ये आदत छोड़ दीजिए, सुबह उठते ही फोन देखना बंद कर दीजिए। तकरीबन कम से कम नौ बजे तक तो फोन ना देखें। सुबह छह बजे पांच बजे आप उठते हो ना, तब तक नौ बजे तक तो फोन मत देखें, फेसबुक, इंस्टाग्राम ये सब मत देखें, कुछ नहीं, ये सब टाइम पास की बात है। तो सबसे पहले उठो तो फोन चेक करना बंद कर देना, वरना आपका माइंड सोशल मीडिया में जाएगा। बस सोशल मीडिया लोगों की बातों में ही दिन भर निकल जाएगा। उसने मेरे के लिए ये कहा है, मैंने ये फोटो डाला तो मेरे इस फोटो पे ये कमेंट आया, बस वही बातें अपने दिमाग में आती रहती। सुबह उठकर सबसे पहले उगते हुए सूर्य की रोशनी अपने ऊपर लें। विटामिन डी, आजकल तो लोग विटामिन डी लेना भूल गए, धूप में बैठना बंद हो गए। सुबह सुबह सूर्य की धूप अपने शरीर पर लें। जब सूर्य की धूप आपके शरीर पर पड़ेगी ना, तो एक अंदर से एनर्जी आएगी, एक अंदर से पॉजिटिव सोच होगी और सबसे पहले आपको एक विटामिन डी मिलेगा। सुबह उठ के पानी जरूर पिए। कहते हैं ना कि जब बिना कुछ कुल्ला उल्ला किए हुए जब पानी पीते हैं, वो रात भर की मुंह की लार जब अपने अंदर जाती है तो वो शरीर के लिए बहुत अच्छी होती है। तो सुबह उठकर कम से कम एक लीटर पानी हर इंसान को पीना चाहिए। उससे उनका पूरा शरीर का डिटॉक्स, पूरे शरीर की गंदगी बाहर निकल जाती है। अपने सुबह की शुरुआत योग और एक्सरसाइज से करें। आप ज़्यादा नहीं, दस या पंद्रह मिनट ही अपने योग और एक्सरसाइज के लिए सुबह समय दें। उससे करेंगे तो आपका दिन भर एकदम जोश, उत्साह और उमंग से गुजरेगा। आपको एक अच्छा फील महसूस होगा, आपको एक बेटर फील महसूस होगा और आपके दिमाग में हमेशा पॉजिटिव सोच आएगी। तो अपने सुबह की यह परफेक्ट शुरुआत इन बातों से करें। आप एक दिन, पांच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन अगर इन बातों से आपने सुबह की शुरुआत की ना, तो आपको एक अलग से फीलिंग आएगी, एक अलग सा जोश, उत्साह और उमंग दिन भर रहेगा और आपके दिन भर नेगेटिव थॉट से आप दूर रहोगे। हमेशा अपने दिमाग में पॉजिटिव सोच आएंगे और आपका चेहरा हमेशा खिलता हुआ रहेगा अगर आप सुबह की शुरुआत इस तरीके से करोगे तो।